वेल्कम बेक तो माई यूटीब चैनल तो आज हमको मिला है एक MT-15 एक राइट करी लेते हैं इसका भी आहाहा वाटे कंसोल तो फ्यूल इसका थोड़ा कम है गेर पॉजिशन इंडिकेटर ये कितना मतलब चला है मतलब जो चाहिए आपको मिलेगा इसमें बाकि बैठ लेते हैं मतलब पॉजिशन थोड़ा अप्राइड ही है क्यूंकि आपको फीट होके चलाना पड़ेगा इसको और और इसका जो है होर्ण उपर की तरफ दिया गया है और सिग्नल नीचे दिया है बाकी सब सेम ही है ये दिखने में बहुत ही सुन्दर है बाइक तो चलिए इसका वॉइस सुन लेते है तो आप एक बात देख सकते है कि इसका वीवी जो है वह एक्टिवेट होता है सेवन थाउजन पर देखिए अभी तक वीवी एक्टिव नहीं है मैं सेवन थाउजन आर्पीम को हीट करूंगा तभी ये वीवी एक्टिवेट होगा देखिए वीवी एक्टिव होता है सेवन थाउजन आर्पीम पर तो अभी हम इसको चलाते है थोड़ा चला के इसका राइडिंग एक्स्पीडियेंस आपको बोलते है तो यह बहुत ही एग्रेशिव बाइक है और अब जो इसका तोड़क है वह अच्छा है क्यूंकि इसमें बड़ा बड़ा स्प्रोकेट दिया गया है यम्मा की तरफ से और यम्मा का जो ब्रेंडिंग है वह मिलेगा आपको इस बाइक पे बाइक बढ़िया है जो छोटे-छोटे प्वाट होल्स होते है उसमें आपको ज्यादा दिक्टत नहीं देगा बाइक इन होल्स को एब्सॉर्ब कर लेता है आराम से कि बाइक का साउंड जो है वह बहुत ही लाउड है कि काता गया है इसका जो और पट-पट-पट-पट मारा है जो हमको सुनने हम बहुत अचा लगा है तो इस बाइक में है 18.5 PHP का पावर होस्पावर 14 एनम ओफ टॉर्ग 13.9 एनम ओफ टॉर्ग जो कि हम 14 बोल सकते है और हमने 14 ही बोला और एक खास बात यह है कि इसका जो माईलेज है इसमें आपको पावर भी भर भर के मिलेगा और इसका जो माईलेज है यह भी बहुत बढ़िया मिल जाता है आपको 45 प्लस माईलेज आपको देखने मिल जाएगा इस बाइक में आज कल के बाइक में 45 माईलेज दिखना मतलब बहुत बड़ी बात है तो फुट्टी फाइब प्लस माईलेज तो मतलब होपी वाक वाक यह ड्राइवर है कि क्या है साउंड सुनीं और एक बात की इसमें स्लिपर क्लच दिया गया है जो कि आप एक उंगली से भी मतलब देखिए कि कर सकते हैं और एक खास बात हम आपको दिखा देते हैं आसपास आदमिन नहीं है यह देख लीजिए इसंते ही ड्हसा हैं मतलब मतलबर ने कम छेसंते हैं सेकंद गेर में भी शायद vy जाएगी अच्छा 2 गीर में नहीं होगा फर्स गेर में विली आरहांसे पह जाती है अगर आप proteg भी है तो घृड़ के सौकेन है तो तो आराम से आप विलीज पॉप कर सकते है इसमें मैंने आपको थोड़ा नमूना दिखाई दिया हाँ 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 तो आफ कर दिया हमने बाइक को यह हैं एम्टी 15 यह महां से इसका जो हैड़ाइट है यह सब प्रोजेक्टर है मतलब एलीडी प्रोजेक्टर आपकी दिखने में बहुत ही एग्रेसिव दिखता है यह सब ट्यूबलेस टाइर्स में मिलते है और लिक्विट कुल इंजिन है 155 सीसी का बाकी पटपट वाला आवाज क्यों आ रहा था यह हम आपको दिखा देते है यह देखिए यह कटके रखा है इसने भाई ने तो यह काटा हुआ है इसलिए मतलब पटपट वाला आवाज आता रहता है और टेल टाइडी जो है वो भी खोल के रखा है टेल टाइडी मतलब इतना तक तो रहता ही है इसको खोल के रखा है बाकी हम आपको आवाज सुना देते हैं एक बार फिर से सुन लिजिए जाबर डस्त बाकी इसका बिल्ड क्वाइलिटी मतलब जो फाइबर का क्वाइलिटी है जबर डस्त फिनिशिंग इसका अच्छा है बहुत बढ़िया फिनिशिंग दिया गया है राइड बाइड वायर ट्रोटल जो की बहुत अच्छा है मेरे हिसाब से एलिटी टेल लाइट और साइट का इंडिकेटर जो है वो खोल के रखा है उसने अपन फिर से घर चले जाते है घर की तरफ अपना दोस्ट जो है वो रुखा हुआ होगा और यह आर्पियम लाइट है अगर आपने हिट किया तो यह वाला लाइट जलेगा पाकि यह बिएस वाला है आप है नहीं कमें ब्लिगया जलता है ऐसीन यह बहुत कि और इसके जो पीछे की सीट है उसमें आप मतलब अपनी मम्मी को और अपनी वाइप को तो बैठा नहीं सकते तो अगर आप पॉले स्टुडेंट है तो ही इसको खरीदी है मतलब बाल बच्चे वाले है तो इसको ज्यादा प्रिफेरेंस नहीं देते हम क्योंकि क्योंकि मतलब यह गाड़ी बहुत ही शॉर्ट गाड़ी है कॉछा गुमाएंके देखते हैं हाहा अच्छा खासा पावर है इसमें भी तो मतलब इस बाइक का एक ही खासियत है कि इसका जो पावर्स है वो लोर आर्पिम और मीड आर्पिम पर फूरा बेस्ट है कि अगर आपको सीटी राइट करना है बस तो आप इसको बढ़िया से ले सकते है अपना रोट का कंडिशन इतना ठीक नहीं है इसलिए हम मतलब ज्यादा दूर भी नहीं गए अच्छा रोट देखने के लिए सुन रहे हो सांड सुन रहे हो सेकेंडो में 0-60 मतलब बहुत कम ताइम में ले लेता है ये 0-60 टेस्ट हम करेंगे मैं तो बस इसके सांड पर ये मतलब गूम हो गया क्या ही बोले इसका सांड वाउ तो अभी हम इसको भगाएंगे 0-60 टेस्ट करेंगे लांच इन 3-2-1 जीरो टू शिक्स्टी मतलब ये पाइक लग भग चार सेकेंड में कोवर कर दिया वोपी औल guys liked the video if you like the video then like share comment and subscribe to my youtube channel मैं तुह मैंने स्क्स्टी अवीज जीms